एक बहुत ज़रूरी वीडियो आप सबके लिए, आपने यहाँ पर न्यूज़ देख ही लिया होगा और जो खबर आ रही है वो आ रही है यहाँ पर michael burry के तरफ से। अब देखिए michael burry कौन है, आप सब द बिग शॉर्ट नाम सुना होगा। अगर आपने द बिग शॉर्ट नहीं देखा है तो मुझे लगता है अमेजॉन पे या नेटफ्लिक्स पे हिंदी मूवी है द बिग शॉर्ट, उसे आप एक बार ज़रूर देखिएगा। मैंने वो मूवी कम से कम पाँच छः बार यहाँ पर देखी है। द बिग शॉर्ट यहाँ पर नाम है। The big short michael burry रहते हैं जो एक आंख से दुनिया देखते हैं और 2005 में वो यहाँ पर शॉर्ट करना चालू करते हैं मार्केट को, ठीक है। उसके बाद 2005 के बाद वो 2006-7 में stock market को शॉर्ट करते हैं। शॉर्ट यानी कि सेल करते हैं पहले, फिर बाद में बाय करेंगे करके। तो शॉर्ट पोजीशन यहाँ पर मार्केट में बनाते हैं कि मार्केट अब यहाँ पर गिरेगा तो मुझे यहाँ पर फायदा होगा। तो द बिग शॉर्ट यहाँ पर सेल करना चालू करते हैं मार्केट को और उसके बाद वो बैंकरप्ट हो जाते हैं, उनके पास कुछ भी पैसा नहीं बचता है, उनके पास हार्डली कुछ पैसे बचे रहते हैं। और अगर एक दिन और अगर यहाँ पर बाजार बढ़ जाता है, क्योंकि बाजार तेजी के साथ 2006-7 में ऐसा ग्राफ बढ़ता है, बाजू में देखिए बिग शॉर्ट पूरी तरीके से कंगाल हो जाते हैं और सोमवार का दिन यहाँ पर रहता है और सोमवार के दिन अगर उस दिन मार्केट बढ़ जाता तो वो पूरी तरीके से कंगाल हो जाते हैं। इसको बोलते हैं stock market में लाइफ में रिस्क लेना। लेकिन वो यहाँ पर उस दिन का इंतज़ार करते हैं और उस दिन यहाँ पर मार्केट होता है क्रैश और वहाँ से मार्केट लगातार एक महीने क्रैश होता है। 2008-8 का सबसे बड़ा क्रैश यहाँ पर होता है। उसके बाद द बिग शॉर्ट के ऊपर नेचुरल सी बात है फेड इन्वेस्टिगेशन बैठाता है, एफबीआई टॉर्चर करती है, फिर उसके बाद वॉरेन बफेट सामने आते हैं और इन्वेस्टिगेशन में उन्हें यहाँ पर क्लीन चिट मिल जाता है। इन्वेस्टिगेशन क्यों होती है? क्योंकि द बिग शॉर्ट यहाँ पर पूरे अमेरिका का पैसा, उस टाइम का पूरे अमेरिका का stock market का पैसा आप कल्पना करके देखिए, 70% पैसा अकेले अपने पास यहाँ पर रख लेते हैं, अपनी हेज फंड को ख़त्म कर देते हैं, तीन साल मार्केट से दूर रहते हैं, उसके बाद अपनी एसेट मैनेजमेंट कंपनी यहाँ पर चालू करते हैं। तो द बिग शॉर्ट बहुत बड़ा यहाँ पर नाम है, इन्फ्लुएंस करता है। और ऑनेस्टली अगर मैं बताऊँ तो मेरे भी दो फेवरेट है, वॉरेन बफेट और michael burry. शॉर्ट करने के लिए नहीं, मैं मार्केट को कभी शॉर्ट नहीं करता, लेकिन उनकी जो फिलोसॉफी है, जो बॉन्ड्स को वो रीड करते हैं और जो मार्केट की इकोनॉमी को वो बैलेंस करके समझते हैं, उनसे बेहतर यहाँ पर और कोई भी इस मामले में नहीं है। हाँ, of course Warren Buffett, Charlie Munger वो अलग ही लेवल पे है, लेकिन उसके बाद अगर कोई पास जाता है तो वो michael burry ही यहाँ पर जाते हैं। अब देखिए द बिग शॉर्ट यहाँ पर आज 15 साल के बाद एक्टिव हुए हैं। 2021 में पहली दिखाई दी थी जहां पर उन्होंने यहां पर शॉर्ट की, आ, शॉर्ट करा था मार्केट को। उसके बाद उन्होंने ट्वीट करके बताया कि मैं थोड़ा सा जल्दी कर गया, यहाँ पर मुझे थोड़ा सा जल्दी कर गया जिसके कारण मुझे मिस्टेक हो गया, और उसके बाद एकदम से ट्विटर बंद कर दिया। उसके बाद द बिग शॉर्ट फिर से अभी वापस आ गए और 2023 में काफ़ी सनसनीखेज न्यूज़ है। अब न्यूज़ तो 2-3 दिन पहले आ गई। अब आप बोलोगे अंकित जी आप आज क्यों ये न्यूज़ ला रहे हो, मैंने गूगल में 3 दिन पहले पढ़ लिया। तो देखिए मैं क्या कर रहा था, उनकी थर्टीन एफ फाइलिंग जो है वो पढ़ रहा था कि उनकी थर्टीन एफ फाइलिंग जो है प्रीमियम पैसा देना पड़ता है, उसको खोल के मैं पढ़ रहा था कि आखिर में michael burry क्या करना चाहते हैं 2023 चौबीस में द बिग शॉर्ट ने क्या डिसीजन लिया है, अब आप सब यही सोच रहे होंगे। तो खबर आपके बाजू में है, आप देखते जाइए। यहां पर देखिए मार्केट इनसाइडर, बहुत बड़ा यहां पर वर्ल्ड का stock market का न्यूज देने वाला है। मार्केट इनसाइडर लिखता है big short Michael Burry is one trick pony wrong on stock. उसके बाद यहां पर बिजनेस इनसाइडर इंडिया की तरफ से खबर आता है big short investor Michael Burry piled into energy and shipping stock last quarter. उसके बाद फर्स्ट पोस्ट के तरफ से यहां पर खबर आता है US, US investor Michael Burry bets big on market crash. यहां पर और ये खबर आते साथ जब से ये खबर आया है यूएस का मार्केट एक भी दिन पॉजिटिव में बंद नहीं हुआ है। टेलीग्राफ के खबर से यहां पर आता है, टेलीग्राफ आप सबने नाम सुना ही होगा, crash coming says big short investor who predicted 2008 crisis, आप सबके सामने यहां पर है। उसके बाद अगर आप देखेंगे दिल्ली डेली एक्सप्रेस के तरफ से खबर है, man who made fortune predicting 2008 world financial crash bets 1.2 billion it will happen again. तो 2008 की भविष्यवाणी करने वाले इस बार फिर से भविष्यवाणी दे दिए हैं कि ये 2008 के जैसा क्रैश बहुत नजदीक आ चुका है हमारे। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, michael burry कह रहे हैं, मीडिया वाले कह रहे हैं। द टाइम्स के खबर से the big short trader Michael Burry bets 1.6 billion on stock market crash. 1.6 billion पैसा यहां पर क्रैश, उनका 90% पोर्टफोलियो जो है वो यहां पर क्रैश के लिए प्रेडिक्ट करके लगा दिया है, पुट ऑप्शन ले लिया है अभी, और मैं आपको यहां पर डिटेल में इसके बारे में यहां पर बताने वाला हूं। और यहां पर बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही बड़ी खबर है, सीएनएन की तरफ से खबर है, big short investor Michael Burry bets on Wall Street downturn. तो यहां पर अब क्या खबर है, थर्टीन एफ फाइलिंग में क्या है, आपको क्या करना है, सारी चीजें आज मैं आपको इस वीडियो में यहां पर बताने वाला हूं। शुरू से आखिरी तक देखिए। आप सबको लग रहा होगा stock market में बहुत पैसे बनते हैं, बहुत ये होता है, लोग यहां पर पोर्टफोलियो दिखाते रहते हैं, 10-20 लाख का प्रॉफिट कर लिया ट्रेडिंग करके। यकीन मानिए एक दिन और 5 मिनट, एक दिन का 5 मिनट लगता है पोर्टफोलियो यहां पर जीरो हो जाता है। stock market ऐसी चीज है जो मैंने अपने रियल लाइफ यहां पर विटनेस करी है। कोरोना तो कुछ भी नहीं था, उससे भी खतरनाक गिरावट stock market में आती है। आपको डरा नहीं रहा हूं, आपको सचेत कर रहा हूं, आपको अलर्ट कर रहा हूं, आपको बता रहा हूं कि आप जीवन की कमाई मार्केट में मत डालिए, नहीं तो आप फंसोगे यहां पर। अब देखिए यहां पर द बिग शॉर्ट क्या किया है michael burry ने और उनकी थर्टीन एफ फाइलिंग क्या इंडिकेट कर रही है, क्या मीडिया वाले जैसा लिख रहे हैं वैसा कुछ है या फिर कुछ और है, क्योंकि उनकी थर्टीन एफ फाइलिंग देख के कि 1.2 बिलियन का पुट ले कर रख लिया है यानी कि मार्केट गिरेगा ही, ऐसा जरूरी नहीं है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि उनकी फाइलिंग्स में मैंने क्या देखी है। तो उनकी फाइलिंग्स में यह देखी है कि उनके पास जो ऑलरेडी स्टॉक्स होल्ड है वो स्टॉक को उन्होंने लेवरेज किया है। लेवरेज से जो मार्जिन उनके पास आई है वो मार्जिन से वो पुट ऑप्शन लेकर बैठे हैं। तो उनका खुद का पैसा नहीं है, लेकिन उससे भी बड़ा रिस्क उन्होंने लिया है। एक न्यूज छाप दी है कि अरे michael burry का पैसा थोड़ी है, michael burry तो ऐसे ही अपने पोर्टफोलियो का थोड़ा मोड़ा पैसा जो है वो यहाँ पर वो लगाया है, वो रियल वैल्यूएशन वाला पैसा नहीं है। अरे भैया वो रियल वैल्यूएशन से भी खतरनाक है। अगर यहाँ पर गलत साबित हुआ, क्योंकि एक महीने दो महीने का रहता है, अगर गलत साबित हुआ तो उनको और ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन यहाँ पर michael burry क्या करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर समझना पड़ेगा। क्या वो अपनी पोजीशंस को हेज कर रहे हैं या फिर क्लियरली सोच लिया है, क्योंकि 90% पैसा डाला है पुट ऑप्शन में कि मार्केट गिरने वाला है। तो यहाँ पर आप सबको पता ही होगा, कॉल पुट में कॉल हम लेते हैं जब बढ़ने वाला रहता है तो बढ़ते जाता है, और जब पुट ऑप्शन जब मार्केट गिरने वाला रहता है तो हम पुट ऑप्शन लेते हैं, तो पुट का जो है वो बढ़ते जाता है। तो यहाँ पर ऐसे पैसे बनता है। तो michael burry एक और चीज उनकी थर्टीन एफ फाइलिंग्स में जो ये मीडिया वाले लिखे हैं कि नहीं मुझे पता नहीं, क्योंकि मैं थर्टीन एफ फाइलिंग देखा हूं, इनकी हेडलाइन देखा हूं। तो michael burry ने इंटरेस्टिंग बाय किया है। और michael burry ने क्या बाय किया है मैं आपको बताता हूं। michael burry ने यहां पर खरीदा है कंज्यूमर स्टॉक्स, एक्सपीडिया उन्होंने यहां पर खरीदा है, मैंने काफी ध्यान से यहां पर देखा है, एमजीएम और एक्सपीडिया खरीदा है। इसके अलावा वो एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्ट किए हैं और ऑयल फील्ड में इन्वेस्ट किए हैं, यानी कि ऑयल सेक्टर में यहां पर इन्वेस्ट किए हैं। तो आप सबको यही बताना चाह रहा था, देखिए मैं आपको दो साल से बता रहा हूं कि अगर कोई बहुत बड़ा फ्यूचर में मल्टी बैगर सेक्टर या शेयर निकल कर आएगा, एनर्जी सेक्टर से निकल कर आएगा, वॉरेन बफेट एनर्जी ले रहे हैं, michael burry एनर्जी ले रहे हैं और दुनिया एनर्जी को बेच रही है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा, देखिए कितना बड़ा डाइवर्सिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है, डाइवर्सिफिकेशन आपको दिखाई दे रहा है कि दोनों कितना अलग बैट ले रहे हैं। जहां दुनिया इस तरफ ध्यान नहीं दे रही है वहां वो ध्यान दे रहे हैं, जहां दुनिया ऑयल ऑयल को बेच रही है कि क्रूड ऑयल ऐसा होगा वैसा होगा, वहां ये लोग खरीद रहे हैं। और दूसरी बात, ऑयल खरीदने से हमें ऐसा लग रहा है कि क्या michael burry को लग रहा है कि इन्फ्लेशन बढ़ने वाला है, क्योंकि कच्चा तेल को खरीदना मतलब आप एज्यूम कर रहे हो कि इन्फ्लेशन और बढ़ेगा आने वाले समय में। और michael burry क्या ये सोच रहे हैं कि मैं अगर यहां पर कच्चा तेल खरीदूंगा, महंगाई लगातार बढ़ते जाएगा तो मैं एक तरफ पैसा बनाऊंगा और दूसरे तरफ जैसे ही जैसे ही कच्चा तेल एक लिमिट प्राइस पे जाएगा, 100 बैरल 110 बैरल, वहां से फेड market crash करा देगा और कच्चा तेल जैसे ही गिरेगा, मार्केट जब क्रैश होगा तो मार्केट के पुट से मैं पैसा बना लूंगा। तो क्या बैलेंस कर रहे हैं या हेज कर रहे हैं अपनी पोजीशन को? अब वो पोजीशन कहां ले रहे हैं, क्या वो पुट के तरफ है, है हावी जा रहे हैं या फिर वो ऑयल के तरफ जा रहे हैं? तो मुझे ऐसा लगता है कि ऑयल के तरफ नहीं जाएंगे। ऑयल हेज के लिए यहां पर लिया हुआ है कि जब तक इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रहा है, मेरा भी पैसा बढ़ता रहे और जब मार्केट गिरेगा तो मेरे पुट यहाँ पर रेडी है। तो इस प्रकार से है, मुझे ऐसा लग रहा है michael burry का थर्टीन एफ फाइलिंग यहाँ पर देखकर और बिल्कुल मेरे माइंड को ब्लो कर दिया है। और michael burry का ये प्रकार का एक्शन, क्योंकि वो बहुत कम आते हैं, अगर आप उनको देखेंगे वो बहुत कम न्यूज़ में आते हैं, बहुत कम मीडिया में आते हैं, लेकिन जब आते हैं तो फिर आप समझ जाइए कि कुछ ना कुछ यहाँ पर इकोनॉमी और मैक्रो इकोनॉमी पॉलिसीज़ कुछ ना कुछ गड़बड़ लग रही है और वो बहुत ज़्यादा स्टडी और रिसर्च इसके पीछे यहाँ पर करते हैं। तो क्या michael burry एक बार फिर से फिर से यहाँ पर पूरे अमेरिका का 70 प्रतिशत पैसा stock market से खींचने वाले हैं या नहीं, ये तो यहाँ पर समय बताएगा। लेकिन फिलहाल उनकी पोजीशन से आपको क्या करना है अब मैं बताऊंगा। आपको क्या करना है तो आपको क्या करना है बड़े ध्यान से सुनिए। चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, देश में किसी भी देश में निवेश कर रहे हो, दो तीन चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर नहीं करनी है। पहला, पैंसठ प्रतिशत से इक्विटी ज़्यादा नहीं रखना है इन एनी केस। और मेरा जो ड्रास्टिक इक्विटी चेंज है मेरे पोर्टफोलियो में वो काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। मैं खुद जो इक्विटी बहुत ज़्यादा होल्ड करता था, एक समय में 80-85 परसेंट इक्विटी मेरे पोर्टफोलियो में रहता था, वो अब 50 से भी नीचे आ चुका है। अगर आप मेरा पोर्टफोलियो देखना चाहते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मेरा करिकुलम आप परचेस कर सकते हैं। मैंने अपना रिटर्न और अपना पोर्टफोलियो और होल्डिंग्स अपने यहाँ पर कुछ दिखाए हुए हैं, तो आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। अभी आपको फाइव थाउजेंड का डिस्काउंट भी हम यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। जो सेल था वो ख़त्म हो गया था बेसिकली इंडिपेंडेंस डे का 20 तारीख को, लेकिन क्योंकि आप सब इतना प्यार दिए, इतना डिमांड दिए, इतने क्वायरीज किए और इतने रिक्वेस्ट किए हमारी टीम से कि आपको Coupon Code चाहिए, तो हमने यहाँ पर वो आपको प्रोवाइड किया है फाइव थाउजेंड का एडिशनल, जिससे आप दो तीन दिन और परचेस कर ले। क्योंकि क्या होता है कई बार इतने हैवी करिकुलम के लिए रेडी नहीं होते, तो इकट्ठा नहीं होता है, पैसा नहीं होता है, या आ, आ, कई बार चलता नहीं है, सर्वर इशू होता है। तो हमने सोचा कि आपके लिए यहाँ पर ये ऑफ़र को कंटिन्यू रखते हैं दो दिन के लिए। तो आप जाके करिकुलम परचेस कर सकते हैं, मिस्ट्री बॉक्स जहाँ पर आप लाइफ टाइम अर्न करना है यहाँ पर सीख सकते हैं, कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं, जिससे आप अपनी सेवन जनरेशन को चेंज कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मैंने जैसा कि आपको पहले ही बताया कि आप अपनी इक्विटी पोर्टफोलियो को या तो डिक्रीज करें या तो 65 परसेंट से बढ़ने ना दे। दूसरा, होल्ड कर सकते हैं इस वक्त बाजार में दो तीन महीने आराम के साथ होल्ड कर सकते हैं। मैं बहुत सारे शेयर्स बताता रहता हूँ, मैं भी होल्ड कर रहा हूँ थोड़ा सा आराम से, थोड़ा सा रुक के, थोड़ा सा मार्केट को देख के। फेड भी रुका हुआ है जो हमारे मैक्रो पॉलिसीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं, वो भी यहाँ पर जेरोम पॉवेल भी इस वक्त डाटा डिपेंडेंट है। गलती क्या हुआ कि उन्होंने यहाँ पर इंटरेस्ट रेट जो बढ़ा रहे थे उसको अचानक से ब्रेक लगा दिया, क्योंकि बैंक जो थे सात से आठ बड़े बैंक फेल कर गए, तो उनको लगा अरे कोई बहुत बड़ा बैंक ऐसा क्रैश कर गया तो फिर बहुत दिक्कत होगी, तो उसके लिए उन्होंने इंटरेस्ट रेट को रोक दिया, जिसकी वजह से जो डाटास थे वो बहुत ज़्यादा चेंज हो गए, मैनिपुलेट हो गए। इसीलिए हम सब यहाँ पर डाटा डिपेंडेंट हो गए कि अभी डाटा क्या आएगा, अनएम्प्लॉयमेंट क्या आएगा, इन्फ्लेशन क्या आएगा, वो नहीं पता, उसका अनुमान लगाना भी दिक्कत हो रहा है। इसलिए बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं अंकित जी आपका इकोनॉमी पे क्या कहना है, क्या कहना है, तो हम कुछ नहीं कह पा रहे क्योंकि फेड ने ऐसा कर दिया है कि अब हमें यहाँ पर रुकना पड़ेगा, थोड़ा डाटा डिपेंडेंट होकर देखना पड़ेगा और रीशेड्यूलिंग करना पड़ेगा हमारे जो फोरकास्ट बने हुए थे उसको उस हिसाब से। तो यहाँ पर यह दिक्कत आई है, लेकिन michael burry बिल्कुल साफ है।
इंटरेस्ट रेट ऊपर गया है, पॉज होगा, थोड़े दिन रुकेगा मार्केट, वहाँ पे कैश क्रैश करेगा। कब करेगा? michael burry की थर्टीन एफ फाइलिंग से ऐसा लग रहा है कि उन्हें लग रहा है, पर्टिकुलरली उन्हें लग रहा है कि 2024 में यहाँ पर मार्च से मई के महीने में करने वाला है, ऐसा इंडिकेशन हो रहा है। अगर आप उसे पढ़ेंगे अच्छे से तो हमें यहाँ पर यही समझ में आ रहा है, जिस प्रकार से पोजीशंस है, ऐसा लग रहा है मार्च और मई के बीच में उनका यहाँ पर लॉजिकली है। और इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, आप कै, कैश अच्छे से रखें ताकि जब स्टॉक्स आपको डिस्काउंट मिले तो आप बहुत सारे चीज़ यहाँ पर खरीद पाए, बहुत सारे शेयर्स यहाँ पर बार्गेन में खरीद पाए। याद रखिएगा, जाते जाते आपको महामंत्र बताऊंगा कि शेयर बाजार में पैसा वही बनाता है जब सब बेच रहे हो तब आप खरीद रहे हो, या जब सब खरीद रहे हो तब आप बेच रहे हो। तो अभी इतनी ज़्यादा डिमांड है, इतना ज़्यादा ग्रीड है, इतना ज़्यादा इमोशंस है, इतना ज़्यादा यूफोरिया है, इतने ज़्यादा लोग खुश हैं, इतना ज़्यादा लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एनपीएस में, चाहे कैसे भी रूप में, इक्विटी में, कि वो बहुत ही बुलिश है मार्केट को लेकर। और ऐसा ही हुआ था उन्नीस सौ उनतीस के आसपास और 2007 में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ छियासी में, ये सारी चीज़ें हैं जो आप हिस्ट्री में देखोगे, 1953 में, तो ये कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं हो रहा है। और इसीलिए michael burry बहुत ही ज़्यादा केयरफुल है, अपने पैसे को दबा के रखे हैं और देख रहे हैं कि जैसे ही सब यहाँ पर बेचने लगेंगे तब वो खरीदेंगे, और जब सब खरीदेंगे तब वो यहाँ पर बेचेंगे। आपको भी यही करना है, प्रोसेस पे ध्यान दीजिए। stock market वो गेम है जिसमें आपको धैर्य से बैठना पड़ता है। कई बार आप पाँच छः साल बैठे आते हो बिना कुछ किए, लेकिन पाँच छः साल बाद जब आपको एक मौका मिलता है उस पर आपको यहाँ पर ग्रिप करना पड़ता है, और वो अगर आप कैच कर लिए तो आप छः साल में जितने भी इन्वेस्टर्स ने पैसा लगाया है उसका प्रीमियम अकेले आप लेके जाओगे, क्योंकि stock market सीधा सा गेम है, इसका पैसा उसको जाएगा, ट्रांसफरिंग ऑफ मनी है यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि आप पैसा नेचुरली रूप से बना रहे हैं, आप कोई ना कोई गंवा रहा है तभी आप पैसा बना रहे हैं। तो पैसा बनाने का बहुत अच्छा तरीका यही है कि मेजॉरिटी से आप आगे चले और मेजॉरिटी का पैसा आप आगे लेके जाए। तो ये कॉन्सेप्ट के साथ आपको यहाँ पर रहना है। इक्विटी होल्डिंग पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, म्यूचुअल फंड्स पे ध्यान देना है, अपने खरीदे गए स्टॉक्स पे ध्यान देना है, बेफिजूल के स्टॉक्स से बाहर रहना है, कैश बराबर रख के रखना है। सबसे ज़रूरी चीज़, अपने घर को, अपने घर के बच्चों की बातें नहीं सुननी है। मैंने ऐसा भी देखा है कि कई बार बच्चे लोग यहाँ पर बता रहे हैं कि अरे बीस तीस लाख डाल दो इतना इतना हो जाएगा, अरे पचास लाख कर दो इतना हो जाएगा, अरे एक दो करोड़ कर दो ऐसा हो जाएगा, अरे एक बिटकॉइन क्रिप्टो ले लो। आराम से वेट एंड वॉच वाला गेम है, वेट करिए, वॉच करिए, हो सकता है छः महीना, आठ महीना वेट करना पड़े, लेकिन बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी बाजार में आप सबके सामने यहाँ पर आने वाली है। ये था michael burry का अपडेट। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, हम stock market में बहुत ही क्रूशल टाइम पे अभी यहाँ पर चले गए हैं। सब्सक्राइब नहीं करेंगे, लाइक नहीं करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो सकती है। इसीलिए यहाँ पर एक एक वीडियो यहाँ से देखें, बहुत ज़्यादा क्रूशल हो चुका है। और मैं लगातार अब आप सबके सामने यहाँ पर वीडियो आकर कंटिन्यूसली यहाँ पर बनाने वाला हूँ। और कोशिश करें आईपीओ से पैसा बनाने की, और जैसे ही एक दो आईपीओ खराब निकले, आईपीओ को कह दे टाटा बाय बाय खत्म। और इसी वीडियो के साथ हम यहाँ पर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और देखते हैं कि आप सब दस हज़ार लाइक इस वीडियो में देते हैं या फिर नहीं।